Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे मकई के पकोड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बारिश की सीज़न में इसे खाने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। आज हम इसे एक नए तरीके से बनाएंगे जिससे स्वाद में और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। आज हम इसे बिना बेसन यूज़ किए बनाएंगे और बिना बेसन के भी ये पकौड़े बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए मकई के पकौड़े बनाने की सामग्री देख लेते हैं। मकई के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप जितनी कच्ची मकई के दाने लिए हैं। जो मेज़रमेंट कप आते हैं उसी से मैंने एक कप नापा है। ये मैंने भिगोई हुई चने की दाल ली है चार बड़े चम्मच जितनी, और चने की दाल को मैंने सिर्फ दो घंटे पहले पानी में भिगोया था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फूलनी नहीं चाहिए। थोड़ी सी हल्की सी फूले तब तक ही हमें इसे भिगोना है। चार से पाँच घंटे के लिए हम इसे बिल्कुल नहीं भिगाएंगे। एक छोटी साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज लिया है मैंने। भिगोई हुई मूंग की दाल ली है दो बड़े चम्मच जितनी। इसे मैंने सिर्फ आधे घंटे पहले पानी में भिगोया था क्योंकि इसे भी हमें सिर्फ हल्की सी फूलने तक ही भिगानी है, ज़्यादा फुला के बड़ी साइज़ की नहीं होने देंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्च तीन ली है, आधे इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है। बारीक कटे हुए हरे धनिया लिए है एक बड़ा चम्मच, नमक लिया है स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर आधा चम्मच और हींग ली है मैंने वन फोर्थ टीस्पून जितनी। मैंने मिक्सी का एक जार ले लिया है जिसमें हम कच्ची मकई के दाने ऐड करेंगे। ये दाने बॉइल्ड नहीं है, कच्ची मकई के ही दाने हैं। चना की दाल ऐड कर देंगे। इन सबको हमें दरदरा, हल्का दरदरा पीसना है। mung dal भी ऐड कर देंगे। अदरक और हरी मिर्च भी डाल देंगे। अब इन सबको हम बिना पानी के ही हल्का दरदरा पीस लेंगे। आप देख सकते हैं बिना पानी यूज़ किए ही मैंने इसे थोड़ा हल्का दरदरा पीसा है और पानी ऐड करने की हमें इसमें ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि मकई के दाने ऐड किए थे इसलिए इजीली पिस गया है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए बिना पानी के मैंने इसे पीसा है, फिर भी ये कितना गीला है। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। बारीक कटे हुए हरे धनिया डालेंगे। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक आप चख के बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। हींग डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे। अब सब कुछ हम हाथों से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें गरम तेल या बेकिंग सोडा कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। हम इसे पूरे दो मिनट तक अच्छे से फेंट लेंगे।
मैंने इसे दो मिनट तक अच्छे से फेंटा है। तो अब हम गरम तेल में इस तरह के छोटे छोटे पकौड़े बनाएंगे। तेल मैंने पहले से गर्म करने रख दिया था। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इस तरह से छोटी छोटी साइज़ के पकोड़े तेल में फ्राई करने के लिए रखेंगे। स्लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे फ्राई करना है। बीच बीच में हम इस तरह से चलाते जाएंगे ताकि सब तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो जाए और स्लो फ्लेम पे ही इसे हम लाइट ब्राउन करेंगे। ये देखिए हमारे सारे पकोड़े लाइट ब्राउन हो चुके हैं। स्लो फ्लेम पे ही मैंने इसे लाइट ब्राउन किए हैं। तो इसे अब हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल देंगे। आप इस तरह से ये पकोड़े एक बार ज़रूर से ट्राई करें, ये बहुत टेस्टी लगेंगे। और ये पकोड़े ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होते हैं। तो बाकी के भी सारे पकोड़े मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, हमारे मक्के के पकोड़े बनके तैयार है। आप इस मानसून में इसे ज़रूर से अपने घर पे ट्राई करें। मैं आपको एक pakoda तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बने हैं। मैंने इसे प्याज और फ्राई की हुई हरी मिर्च के साथ सर्व किया है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा ये वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.